महराश के कोकन छेतर के समनु टटी इलाकों और मुंबई सहीद मुंबई के आजपास इलाकों में भयानक तबाही मचाने के बार तौते तुफान एक तोफा देकर गया है। तौते चक्वती तुफान के उज़द से बंगाल के पास के समनुद्रे इलाकों में मांसून के आगबन के लिए एक पोशक वातावरन तेयार हो गया है। इस उज़द से इस बार मांसून हर बार के पेक्षा भारत में जल्दी दाखिर होगा। उसमी भारत ने अंदाज देता है कि उसमी भारत के मताबिक आने वाले 30-4 दिनों में मांसून अंडमान में दाखिर होगा। इसके बाद केरण से होते हुए या मांसूनी बरसाथ 8 जून को महराश के कोकन छेतर में दाखिर हो जाएगी। मांसून के पुरोनिधारी तारीक एक जून है और इसके 31 मही तक केरण में पोचने का अनुमान प्यताया गया लेकिन बदली हुई तारीक के मताबिक अंडमान के समुद्री लाकर से यह 22 मही को दाखिर होगा। क्योंकि ताउते चक्रवती तुफान कुजत से फिलाल अरब सागर में हवा का बहाव तेज हो गया है। 20 मही के आजपास बंगाल के समुद्री लाकों में हवा का बहाव और तेज होने का अगमान है इसके बाद 21 मही को बंगाल के दश्णी समुद्री भाग और अंडमान न दूमी की तुन्ना में 2021 में 130% बरसास होने का अनमान है इस अनमान से 5% तक कम या ज्यादा बरसास हो सकता है। इसका अन्दाजा है कि उत्तर भारत और उत्तर पुरवी भारत के इस भागों में पूरे सीजर में जोरदा अरबारिस हो सकती है।